हेलो गाइस वेलकाम एक मिश्टर श्रीफ गमी में गाइस मैं हूँ श्रीबंगोल और एक बार फिर से हम यूरो ट्रक सुमुलेटर 2 का एक और पार्ट ले करके आए हैं और इस बक्त हमारे पास जो ट्रक खड़ा है वो है डैप XF ट्रक और इसके साथ हमारा जो ट्रेलर अब मैं त्रक को चुका है शाइड में मैं देख लेता हूं और यह यहाँ पर देख सकते हूँ यहाँ बना रख्ता है यहां पर पीछे भी आप देख सकते हो पीछे वाई पहले मैं पहला गया डाल देता हूं और इसके बाद अब लेकर करके चलते हैं इसको थोड़ा सा आगे की तरब पीछे से थोड़ा सा देखते हुए यहां पर चलना पड़ेगा क्योंकि ट्रेलर मुझे जो है थोड़ा सा यहां से निकालना पड़ेगा ओके निकल चुका है ट्रेलर अब ठीक है थोड़ा सा इधर को करके निकालना पड़ेगा मुझे ताकि कोई डिक्कत न हो ये बेरी गुड बाई साब गेट खोल दो जरा ट्रक यहाँ पर जा रहा है हमारा तो गैज यहाँ पर हमारा जो ट्रक है वो निकल चुका है ट्रेलर को लेकर के इसमें काफी सारी ब्रिक्स रखी होई है और ये ब्रिक्स हम सप्लाइ करने वाले हैं यहाँ से ठीक है यहाँ से निकल लेते हैं हम बाहर निकल जाते हैं एक बार बाहर भी हमारा जो ट्रक और ट्रेलर है वो सही चल लए हैं और अभी हम काफी घने जंगलों में हैं घने जंगलों में यह हमारी जो कंपनी है वो बनी हुई है जहां से हमने यह सारे ब्रिक्स उठाए हैं और यह देखो ब्रिक्स के किस तरीके से पैकेट बना रखे हैं और इ यहां पर देखते हुए चलो भाई साब कोई है तो नहीं इधर भी कोई नहीं है चलो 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 कोई नहीं है कोई नहीं है कोई है तो नहीं है कोई है तो नहीं है कोई है तो नहीं है कोई दिखाए तो डे ही नहीं रहा है ठीक है मैं निकाल ले ता हूँ इसको यहाँ से निकल चुका है ट्रेलर भी ओके अब फिर से मुझे यहाँ पर राइट टुन करना पड़ेगा ओके बहुत आराम राम से मैं इस ट्रक को चला रहा हूँ यहाँ पर क्योंकि मैंने बहुत बसार मचा रखे थी काफी सारी वीडियो में कि मैं जो उता बहुत स्पीड में लेकर के जा रहा था लेकिन यहाँ पर हम बहुत ही स्मूथली तरीके से लेकर के जाएंगे इस ट्रक को कोई दिक्कत नहीं होगी एक स्मार्ट तरीके से हम वर्क करने वाले हैं यहाँ पर थोड़ा से मैं बाइपर और फास्ट कर देता हूँ यह अब ठीक है अब सही चल दा याद बेरी गुड बहाँ निकल जाते हैं एक बात और यह देखो वाईज हमारा जो ट्रक है वो सही जा रहा है यहाँ से बेरी गुड इतनी स्पीड काफी है इस ट्रक के लिए मैं अंदर बैठ जाता हूँ ओके बार इसमें ज्यादा तेज नहीं बगाएंगे इस ट्रक को आगर हाईवे आएगा तो पहाँ पर हम छोड़ेंगे भी नहीं अपनी स्पीड लेट हो जाएं वो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन हमें आराम से चला यहाँ पर ओके एक और ट्रकार आ यहाँ पर थोड़ा साइड हो करके ओके निकल गया आराम से पुलिस की काफी गाडिया है यहाँ पर भाई और यहाँ पर थोड़ा सा मुझे रूप करके चलना पड़ेगा ओके सिगनल यहाँ पर लगा हुआ है और यह ग्रीन वी ओ चुका है ओके भाई साब जरा थोड़ा सा साइड हो जाना जरा ओके अधर ट्रेलर निकल चुका है ठीक है बेरी गूड यह भी सही हो गया हमारा ट्रेलर भी निकल चुका है बहुत हम राम से यहां पर चला रहे हैं अपने ट्रक को यार यह बारिस कब बंद होगी बारिस बंद नहीं हो रही है भाई अब ही मुझे लगता है हम उपर की तरफ जा रहे हैं और वहीं से अपने दूसरे हाइवे पर हम पकड़ने वाले हैं यहां से ही मुझे राइट मुड़ना पड़ेंगा इंडिकेटर दे देता हूं ओके बहुत अराम से हम यहां पर चला रहे हैं यार ज्यादा हमें जल्दी की नहीं है कोई भी और भाई यहां पर बड़े सारे ट्रक जा रहे हैं भाई क्या बात भाई साब अराम से कोई है तो ने ट्रक है भाई थोड़ा साइड दे दे न भाई अभी मताना ज़रा इदर साइड ओके तो गाईज हम जो है अपने दूसरी लैन में आ चुके हैं और यहां पर हमें सीधे जाना है यार यहां पर बहुत ज़्यादा ट्राफिक बढ़ चुक आराम से आराम से आराम से चलो भाई साब क्या हो गया जल्दी चलो यार इस बहुत अगला ट्राफिक है यार यहां पर दो चल भाई चलो चलो अभी मुझे उतना पड़ेगा क्या यहां से ओके उतना पड़ेगा यार आगे से हम अपना राइट लेने वाले यहां आपर भाई मैं अपने वाईपर बंद कर देता हूं वो तो मैंने ध्यान नहीं दिया यार ओके यह मैं यहां समर्दने वाला हूं मुझे राइट निकलना पड़ेगा यहां से ओके तोड़ सा स्पीड कम कर लेता हूं मैं यह सही निकलना हूं मैं यहां से मेरा ट्रेलर सही जा रहा है ना ठीक है ओके ओके शही निकल गया हूं मैं यहां से और मुझे इधर को देखते हूँ चलना पड़ेगा यह दोगो यह कार निकल लगी है यहां से अब मुझे यहां से लेप्ट जाना पड़ेगा दूसरी लेंड में ठीक है बाइस अब यहां से मैं निकल चुका हूँ दूसी लेंड में आ चुका हूँ और भाई अब मुझे सीधे भागना पड़ेगा यार चलो यहां से हम थोड़ी सी स्पीड बढ़ा लेते हैं अपने ट्रक की और अभी तेक तो हम सही चल लए हैं देखते हुए बाहर निकल जाता हूँ एक बार और यह देखो बाईस कितना अच्छा यहां पर मौसम लग रहा है बहुत बढ़िया अरे यार आगे भाई ट्रैफिक चल ला है पुलिस की गाड़ी आगे भाई दूसी लेंड में आ जाता हूँ एक सेकेंड दूसी लेंड में आ जाता हूँ यार यहां पर यहां पर तो बहुत गाड़ियां चल ली है भाई ओए रुख जा रुख जा रुख जा भाई रुख जा क्यों मानने के इरादे रख रहा है यार अब ठीक है और यह देखो यार कितना ट्राफिक चला इस लेंड में तो हमारे जो राइट साइड में लेंड है भाई इसमें तो बहुत जादा ट्राफिक चला यार देख रहो गाईज ओके और यह सिगनेचर ब्रीज यहां पर आच चुका है भाई ओ माई गौड देखने में तो सिगनेचर जैसा ही है ठीक है भाई साब हम यहां से निकल जाते हैं और आगे की तरफ बढ़ते हैं थोड़ी सी स्पीड बढ़ा लेते हैं अपने ट्रक की यहां पर ओ भाई बहुत ज़्यादा ट्राफिक है यार इस हाइवे पर तो बहुत ज अभी मैं यहां पर साही चल ला हूं यार वाय वहरी विड्ट यहां पर कितना अच्छे से चल लाई है मेरी गड़ियां वाय यार मजा आगया बाव चलो मैं अंदर बैठ जाता हूँ और अब चलते हैं भाई आगे की तरफ भाइसाब थोड़ा सा जड़ा मुझे जाने दो गए यार यहां से क्योंकि मुझे यहां से निकलना है थोड़ी सी speed बढ़ा लेनी है और फिर मैं लेन चेंज कर देता हूं यहां से ओके रहीं मेरी यहां पर ठीक है हम यहां से speedड बढ़ा लेते हैं अपने ट्रक की और फिर चलते हां मैं जारा side में देख लेता हूं side में रख रहां ठीक है मैं इधर side कर लेता हूं ठीक है ओक हुआ एप ठीक है है और हम बहुत तरीके से चल लए आज इस बार किशलो पाई क्या अभी हम उतनने वाले नहीं हैं मुझे लग रहा हम तो हाइवे साहिवे हाईवे साध ने वाली भाई वह लंबा सफर है हमारे लिए अरे भाई साब सामने से कार आ गई है एक सेकिन मुझे थ्वड़ा सा साइड करना पड़ेगा अभी तब तो यार उतर भी नहीं पाएंगे हम यहां पर और भाई आराम से यहां पर दिखो ट्रैफिक आगे मिला है हमें थोड़ा सा अराम से और भाई यहां पर मुझे राइट ही मुड़ना पड़ेगा तो मैं थोड़ा सा इस साइड आ जाता हूं लेकिन भाई यह कार जो है मार ना दे मुझे कई कार तो अभी कापी दूर है चलो हम इदर कर लेते हैं हम इधर आ चुके हैं और अब यहां पर ओपर की साइड मॉंडना है और फिर हमें एक और जो हाईवे है उसको पकड़ना है यह तो मैंने ध्यानी दिया बच गया बच गया बच गया चलो भाई क्या हुआ चलो भाई क्या हुआ यार मैं बच गया भाई अभी यह अरे यार बहुत तकड़ा यहां पर तो एक्सिडेंट हो रखा है भाई फिर मुझे उपर की तरफ मुढ़ना पड़ेगा यार यार यह सब लोग तो उधर जा रहे हैं यार अब कहां से निकलना पड़ेगा मुझे यार यह रास्ता बंद कर देते हैं तो बहुत गुस्सा आता यार बहुत बुरा लगता है भाई अच्छी बात नहीं है यार यह एक काम करते हैं यार मुझे लगता है हम इधर को नहीं जाएंगे क्योंकि पिछली बार हम फस्ट चुके थे तो ट्रक के अंदर बैटो और हमें जो है थोड़ा सा इस लेन में जाना है इस लेन में हम निकल जाते हैं पीछे से को तो कोई आई नहीं रहा है तो हम यहां से हो करके दिर को निकल जाते हैं आगे से हमें अगर कुछ मिल जाता है तो हम चलते हैं भाई यह ट्रक कहा को मुलेंगे तुम मुझे बहुत लंबा सफर लेना पड़ेगा एक सेकेंड मैं एक बार पहले मैप चेक कर लेता हूं सोरी यह तो मेरे मिरर ओपन हो चुके हैं यह भाई बहुत लंबा सफर पड़ जाएगा यार मेरे को भाई चार घंटे का सफर हो चुका है यार यहां पर तो कोई बात नहीं अब तो यहां से चलना पड़ेगा यार मुझे तो लग रहा था कि मैं वहां से निकल जाऊंगा लेकिन यहां पर तो लंबस पर हो चुका है मेरा भाई स्पीड तेज करनी पड़ेगी मेरे को अपने ट्रक की यहां पर तो कि यार बहुत दिक्कत हो गई है यार यहां पर कोई भी मतलब एक्सिडेंट हो जाता तो यह रास्ता बंद कर देते हैं बिलकुल बंद कर देते हैं यार कोई आने जाने का नहीं भाई यह बस कैसे निकल लिए भाई या आप रास्ता कहां है मेरा अभाई आगे भी बंद है क्या रास्ता लम्बा मत कर दे न मेरा हो रार और भाई जी तो मुझे लग रहा है बहुत लम्बा सपर है यह गुँमा करके लेकर क enforcement आएगा मेरे को बच गया बच गया बच गया अरे यार भाई इतने आराम आराम से लेकर के आ रहा हूं फिर भी यार एक्सिडेंट होने से बच गया मेरा बताओ यार इतने प्यार से गाड़ी को चला रहा हूं मैं फिर भी यार हद यार बताओ बिल्कुली बाई मेरे को कहाँ लेकर के जाओगे तुम लोग यह highway कहाँ जा रहा है ऐके मुझे राइट यहाँ पर होना चाहिए पहले मैं ठोड़ा सा साइड में देख लेता हूँ कोई है तुनहीं कोई नहीं है बढाल यहाँ पर तो मैं जो हूँ अपने राइट में आ जाता हूँ यहां से हम अराम से मोड लेते हैं और बाई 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 ब कितनी देर हमें यहां पर रुखना पड़ेगा बंद कर लेते हैं इसको ठीक है यह बंद हो चुका है है अब है सिगनल कब ग्रीन होगा अब हमारा अभी तो अधर की ही गाड़ियां आ रही है ठीक है इस्टार्ट करो प्रेटी हो गए है और अब हमें जो है लेप्ट मुड़ना है तो भाई साब हम इंडिकेटर देते हैं और भाई साब कोई है तो नहीं इधर हर जाओ भाई साब साइट हो जाओ और यहां पर आप चलते हैं आगे की तरह यहां पर लंबा सफर हो चुका हमारा और भाई आगे यह दो आगे भी मुझे लग रहा है बंद कर दिया गया है ऐसी लग रहा है मुझे एक सेकंड यहां पर मुड़ना पड़ेगा मुझे दूसरी लेंज चेंज करने पड़ेगा यह रुग जा भाई रुग जा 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 आगे भी देखना है प यह बक्चो दी हो रही है यहाँ पर तो मतलब मैं निकाल नहीं रहा ट्रक को ओए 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 मारोगे क्या तुम लोग मेरे को लो बाई ट्रक बंदो गया मेरा यहाँ पर इसको उठाना भी बहुत भारी काम है यार उठने ही पाता ट्रक ऐसे इतनी असानी से नहीं उठ पाता यार एकदम चल भाई चल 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 अरे यार तुमने लगवा दिया सिगनल फिर से यहाँ पर चल ले यार इनके चक्कर में न मैं ऐसी रह गया भाई यह देखो यह देखो भाई वो वाव क्या गज़ा ओरे बाई कितना ट्राफिक लग चुका है यहाँ पर मुझे तो सीधे जाना है ना हाँ मेरे को सीधे जाना है ठीक है हम सीधे चलते हैं यहाँ पर और फिर से हम घने जंगलों में आ चुके हैं यहाँ पर ओके ठीक है उसके बाद कहा जाना पड़ेगा हमें ये भी नहीं मालूम लेकिन हम घने जंगलों में हैं यहाँ पर भाई मेरे को लग रहा है यहाँ पर रात हो जाएगी मौसम भाई छिपने वाला है यहाँ पर सूरज हमारा और मौसम भी थोड़ा साम का मुझे लग रहा है होने वाला यहाँ पर लग रहा है सूरज तो दिखाई ही नहीं दे रहा हम सीदे चल लेते हैं और टेजी से इसको आगे लेकर बहगाते हैं यार टेजी से बहगाते है इसको ठीक है अरे भाई यहाँ पर आराम से थोड़ा सा आराम से भाई साब चलो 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 आराम से चलो भाई ओखे यहाँ से हम निकल चुके हैं पूरा मौरता है एक तरीके से घुमाओ ठीक है भाई साब रसा ही चल ले हम ओके पैट्रोल तो हमारा फुल है यहाँ अगर हाँ पैट्रोल फुल है ओके अरे यार अब इसके चकर में रुकना पड़ेगा फिर यहाँ पर स्ट्रिक्नल आ चुका है यार मजे दखा रहा है चलो भाई साब फोड़ी सी ओर दूरी है मेरी चलो भाई सब यहां से लेप्ट जाना पढ़ेगा हमको ओके इंडिकेटर हमने दे दिया चल यह तो गया भाई इदर को राइट को और अब मुझे थोड़ा सा देख करके यहां पर ओके यहां से ट्रक आ रहा हो इसको थोड़ा सा बचा लो ओके और गाईज ये जो है हमने अपने ट्रक क को यहां पर मुडा लिया है और आप चलते हैं सीधे ठीक है सही चल लाए है हम यहां पर और अभी पता नहीं कितना दूरी रह चुकी है मैं एक बार मैप में चेक कर लेता हूं और अभी तो भाई तीन घंटे यहां पर लगने वाले मैं क्या कर रहा हूं मुझे स्पीड आप यहां पर तीन घंटे अभी लगने वाले बाई 200 किलमेटर की दूरी पर यहां आप है बहुत लेट हो जाएंगा डिलिवरी बहुत ज्यादा लेट हो जाएगी इतनी ज्यादा लेट भी नहीं है आपको डिलिवरी और यहां पर एक ट्राफिक हो रखा है जैम कर रखा ह यहां पर आराम से रुख जा एक्सिडेंट हो जाएगा ठीक है भाई साब हम यहां से निकल दिये हैं और चलो भाई ओके तो हम यहां से निकल दिये हैं आराम से चल रहे हैं हम यहां पर अपनी लेन मैं जाता हूँ मैं सही से अब ठीक है अरे यार फिर मुझे मुझे बुड़ना पड़ेगा यहां पर यह गलत है गलत है एक से किन अराम से अराम से अराम से कोई नहीं है पीछे ठीक है और यह भी हमारा ट्रेलर मुझे चुका है ठीक है अब ठीक है भाई साब चलो आगे की तरफ और भाई यह देखो बस यहां पर पैटोल बरबा रही है बीजल होगा यार पैटोल तो नहीं हम अब हमारे जो फ्यूल है वह अभी ठीक है यहाँ पर मैं दिखा देता हूं यहाँ से तो दीक भी नहीं ओके चलते हैं आप आगे की तरफ और भाई साब यहां पर स्लोली हम यहां से निकल जाते हैं कोई है तो नहीं भाई कोई नहीं है ट्रक निकल गया मेरा ट्रेलर भी निकल गया मेरा ओ भाई इतर बच गया चलो ठीक है हम सही चल लए हैं यहां पर आगे रेख लेते हैं आगे क्या होने वाला है आगे बहुत ज़्यादा ट्राफिक मिल ला है हमें यहांपर भाई अभी दूरी बहुत जादा लंबी रह रही है हमारी 179 किलिमेटर की दूरी है 2.5 घंटे अभी लगने वाले हैं और भाई यहां पर थोड़ा सा अराम से क्योंकि यहां पर बहुत मुड़ रहे हैं लोग ठीक है तो यहां पर हमारे पास टॉल आ चुका है मैं सीधे निकाल लूँ गया सीधे निकाल सकते हैं वैसे तो हम ओके हम सीधे निकाल लेते हैं यहां से ठीक है यहां पर हमने ओके भाई यह बोर्डर आ चुका है ओके मुल्क है हम्मारे में ज़र्ण पर जरनी करने वालें हैं कर जब हम नदेड fantasy order करते हैं घांश मनदा बड़ा ही मजाता है लेकिन रीम्म माना कर देजिक में एक हो नहीं माहँ समुन है यार, हमें सीयरे जाना है यहांपर, भाई सा रुक जाओ, रुक जा भाई, रुक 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 निकल ले दे मुझए, थोड़ा साइड में देख लेता हूँ, सही चल रहे हैं, ठिक है, अरे भाई, बच गया, ओके, आगे की तरफ चलते हैं भाई, अब यहा पर र और अराम से यहां से और बोल न आई Heard matter फिर से एक और ऑडर चेक यहां पर मैं डूसरी कंट्री कर यहां पर व fancy क्याद उने वाला है है यहां पर ऊहोई टोड़ मत देना एक बार और हमारी डायर स्रेक होंगे यहां पर दूसरी जो सिखर भाइसाब छोड़ दो और न गर भदते हैंКि अब अब कुला है एक में अब कुला है मुझे लग अब ही अब कुला है बाद में चलो अरे यार यार ये भी भी बंढ उना था का ठीक है यहा से हम निकल लेते हैं कि अरे भाई लेप्ट मुड़ना है लेकिन यहां पर रोक करके सिग्नल है यहां आपर भाई ट्रक हमारा चलने के लिए रेडी है क्या पहले मैं देख लेता हूं यार यहां पर सिग्नल ग्रीन हो गया ओके ग्रीन हो चुका है यहां पर निकलो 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 यहां से निकलो ओके हम यहां से निकल चुके हैं बहुत अराम से और अब हमें आगे की तरफ चलना है भाई सब फिर भाई टर्ण लेफ्ट ओके थोड़ा सा मैं इधर देख लेता हूं ओके भाई ट्राफिक चला यहां पर तो इतना तकड़ा ओके चलो भाई अरे रुँआ रुँद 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 त्यर सत्या ना अब मैं कैसे निकालू ले बता मुझे आगे भी तो देखना है भाई आगे काँ जा रहा मेरे ट्रक यार आगे काँ जा रहा भाई ये बहा निकल जाता हूँ एक मिट अब यार बताओ कैसे करूँ मैं पहले आगे कर लेता हूँ वेट हद यार ओए लग मत जाना भाई लग मत जाना चलो निकल तो गया यहाँ से मैं अब तक तो बहुत अराम से लेकर के आ रहा हूँ यार इस ट्रक को ये देखो ट्रेलर डैमेज हो गया एक जब रास्ते हैं याराब यहां के तो भाई और भाई अब मुझे कहा जाना है भाई अरे यार भाई क्या गजब रास्ते हैं यार यहां के तो भाई ठीक है गाई जब हम यहां से निकल जाते हैं और यहां से निकलने के बाद अब चलते हैं अपनी आगे की जो डिस्टेंस है उसको कम्पलेट करने के लिए रुके रहना रहे रुके रहना पुलिस वाले ठीक है अब हम भाईज यहाँ पर अपनी स्पीड थोड़ी फास्ट कर लेते हैं और जितनी भी गाड़ियां हैं उनको ओवर टेक करके निकलते हैं क्योंकि भाई बहुत समय हो चुका है यहाँ पर हमने बहुत लेट कर दिया अपनी डिलिवरी के लिए और भाई अभी समय भी बहुत रह चुका है यार अभी दो घंटे ही पूरे नहीं हो पा रहे हैं भाई यह क्या ववाल हो गया भाई यार यह क्या है यार भाई निकलो यार यहां से यार बहुत टाइम हो चुका है भाई ओए तू तो मुझे मरवाएगा मैं यहां से और टेजी से निकाल लेता हूँ आपनी गाड़ी को भाई कैसे निकलेगी यार यह इचल तू राइट निकल ले निकल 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 ले जब हमारे सामने जो रास्ता है वो बिल्कुल क्लियर है अब हम सीधे चल सकते हैं बहुत ही फास्ट और यहां पर कोई है भी नहीं लेकिन हमारे सामने फेर से एक और बस आ चुकी है यहां पर इसको अवर्डिक करना पड़ेगा लेकिन अराम से भाई कोई आ तो नहीं रास सा बहाँ निकलो बहाँ निकलो बहाँ निकलो बहाँ आप इतने आराम से भाग रही है यह अहां गई वो बस गई अब मुझे भी निकलना पड़ेगा यार यहां से चलो ठीक है यार एक्सिडेंट तो हो चुका है कोई बात नहीं यार यहां से निकल लेते हैं आगे की तरफ बढ़ते हैं मुझे उमीद नहीं थी यार इतना मतलब अच्छा सपर चला था और यहां पर आकर के एक्सिडेंट हो जाएगा यार मुझे उमीद नहीं थी इतना अच्छा सपर चला था यार मैं सोच वह था अबहुत अराम से लेकर के चलेंगी अपने ट्रक को लेकिन यार in speed speed लेकर में भाजाएगा प्यश्वाएटोल में यहँझे एक्सिडेंट कर डाला और यहँए पर मेरा सायद ट्रक और ट्रेलर दोने डेमेज होए हैं यहां पर हमारी 23 किलोमेटर की दूरी रह चुकी है और हमारे सामने ही हमारी कमपनी है और यहां पर हमें सीधे चलना है और थोड़ा सा राइट मुड़ना है हमें यहां पर उपर की तरफ जाना है यहां पर ठीक है मैं राइट कर लेता हूं अपने इंडिकेटर को राइट दे नहीं है ठीक है आगे की तरफ चलते हैं यहां पर और कंपनी हमारे सामने हमें दिखाई दे रही है थोड़ा सा गेर कम कर लेता हूं मैं अब यहां पर अराब से लेकर करके चलते हैं इसको और हम बहुत लंबा सबर करके आए हैं और यहां पर भाई दिखोगा इस ठीक है हैं भाई पीछे ट्रक हैं थोड़ा सा मुझे एधर साइड देखना है ठीक है ताकि मेरे जो ट्रेलर है वह बहुत ही अराम से यहां पर निकल जाए ठीक है यहां से हम जो है निकल चुके हैं और आगे की तरफ देखते हैं आके हमारी कंपनी आने वाली है यहां पर और यह दे भाई मुझे यहां पर मुड़ना पड़ेगा यहां पर मुड़ना पड़ेगा तोड़ा सा लेप्ट एंडिकरे देते हैं और यहां पर भाई साब आप सभी का धन्यावाद यहां पर हम आ चुके हैं और भाई कंपनी यहां हैं यहां पर तो यार बहुत ज्यादा कंपनी आ पर नुट ना पड़ेगा है ओके अपीछे है तो नहीं कोई नहीं है पीछे और इदर कोई आ तो नहीं रहा कोई नहीं आ रहा कोई पास्ट है यहां से हिदर पूम्ला लेते हैं और भाई यहां पर यह देखो रात भी होने को आ चुकी है यहां पर देख रहे हो यार यहां पर रात भी होने को आ चुकी है और भाई यह ट्रेन जा रही है ओ भाई यहां पर तो सारे ट्रेन बगड़ा कड़ी हुई है यहां पर कि एक यहां पर माल सप्लाइब कर दो लगता नहीं है यह तो कंपनी का माल है बिक्स बगएरा और यहां जा रही है यहां पर कि तो हम यहां पर पार्प करना इसको कि इस कंपनी में हम आ चुके हैं और थोड़ा सा आगे करके हम इसको लगा देते हैं और भाई आजाओ अराम से और भाई थोड़ा सा इधर को करके और यह थोड़ा सा इधर को करके बास अब हम इसको सेट करके लगा देते हैं थोड़ा सा बैक कर जाते हैं और बैक करके हम इसको लगा देते हैं यहां पर वेट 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 यहां से हम उसको लगा देते हैं थोड़ा सा और करना पड़ेगा अभी ओके अराम से अरे भाई पीछे लग चुका है कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं थोड़ा सा आगे कर देते हैं इसको ठीक है ओके भाई साब इसको थोड़ा सा और आगे कर लेते हैं फिर इसको हम सही से लगा देते हैं यहाँ पर वैसे तो लग चुका है कोई रिक्कत नहीं है यहाँ पर लेकिन थोड़ा सा और कोशिस करते हैं यहाँ पर अरे यार यह तो और इदर जब भाग रहा है भाई इसको खड़ा करना बहुत मुस्किल होता भाई ट्रेलर कहीं और भाग जाता है और ट्रक कहीं और अंदाज लगाना बहुत मुस्किल होता है इसमें पता नहीं लोग कैसे खड़ा कर लेते हैं यार वो इस्किल्स वाले होते हैं बहुत अरे भाई गेर नहीं ड़ला क्या चल भाई चलो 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 ओके ये हम आ चुके हैं यहां पर ओके तो गाईज हमने यहां पर अपना ट्रेलर खड़ा कर दिया है ठीक है आज की वीडियो आपको कैसी लगी कॉमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो को लाइक से ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना मूलें थैंक्स पो वॉचिंग